जय हिंद दोस्तों, Bihar SSC inter level exam 2024 के लिए ज्ञान बिंदु GS एकेडमी, जिसके फाउंडर रोशन आनंद सर है, तो साथियों इनके द्वारा एक नया मॉडल प्रैक्टिस सेट बुक को निकाला गया है, जिसमें साथियों टोटल आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं 15 मॉडल प्रैक्टिस सेट इस बुक में दिया गया है, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही शानदार बुक है। और साथ ही ये बुक आपको मार्केट में भी आसानी से मिल जाएगा, तो आप लोग ले सकते हैं। तो चलिए आज हम लोग इस बुक से सेट नंबर वन का डिस्कशन करेंगे। तो आप सभी पूरा वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा और इस सेट में आपका क्या स्कोर रहता है सेशन के लास्ट में आपको कमेंट करके बताना है। तो चलिए फटाफट से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। तो साथियों आप लोग यहाँ पर कंटेंट्स में देख सकते हैं, ये मॉडल प्रैक्टिस सेट वन है, जो कि पेज नंबर एक से लेकर तीस तक दिया हुआ है। तो साथियों मॉडल प्रैक्टिस सेट वन का पहला क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, मक्का की पत्तियों के शीर्ष भाग का सफ़ेद होना किस तत्व की कमी का सूचक है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और साथियों अगर आपको इन सेट में किसी भी प्रश्न का आंसर पहले से आता हो तो आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में अपना अपना आंसर बता सकते हैं। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चन का सही जवाब है जिंक। मक्का की पत्तियों के शीर्ष भाग जो सफ़ेद होता है वो जिंक की कमी के कारण होता है। आगे देखिए, भारत में नियोजित अर्थव्यवस्था किस पर आधारित है? बिल्कुल टॉप लेवल का क्वेश्चन दिया हुआ है। तो प्यारे साथियों भारत में जो नियोजित अर्थव्यवस्था है ये मिश्रित अर्थव्यवस्था पर आधारित है, याद रखिएगा। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, मिश्रित अर्थव्यवस्था। तीसरा क्वेश्चन है, यदि किसी तर, सॉरी यदि किसी ध्वनि तरंग की आवृत्ति 50 हर्ट्ज है तो इसका आवर्तकाल क्या होगा? तो आवर्तकाल के लिए एक फॉर्मूला होता है, अगर आपको पता है तो बिल्कुल आप लोग आराम से निकाल सकते हैं, आप लोग निकाल लीजिएगा। इसका आंसर होगा जीरो दशमलव जीरो दो सेकेंड। लेबनान की राजधानी कहाँ पर है? अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये क्वेश्चन नंबर छः है और अभी हमने कवर किया क्वेश्चन नंबर तीन। तो देखिए इस बुक से हम लोग केवल जीके GS के ही प्रश्नों को कवर करेंगे। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, लेबनान की राजधानी कहाँ पर है? तो याद रखिएगा बेरूत। नई पैताब की बात करें तो म्यांमार की राजधानी है, हवाना क्यूबा की राजधानी है और हनोई ये वियतनाम की राजधानी है। आगे देखिए, ऑपरेशन कैक्टस भारतीय सशस्त्र बलों द्वारा किस पड़ोसी देश के तख्ता पलट को रोकने के लिए चलाया गया अभियान था? तो साथियों क्वेश्चन नंबर सात के लिए आपका यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, मालदीव। याद रखिएगा क्या होगा, मालदीव के लिए। मालदीव की राजधानी पूछे कहाँ पर है तो माले है। और साथियों क्वेश्चन नंबर छः जो है आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में देश और राजधानी से संबंधित एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करें। एक तरफ तूफान एवं चक्रवात है, दूसरे तरफ नामकरण है। तो चलिए इसको जल्दी से मिला लेते हैं। तो ये जो निवार है ये हो जाएगा आपका ईरान, निसर की बात करें ये हो जाएगा बांग्लादेश, अम्फान हो जाएगा आपका थाईलैंड और गुलाब हो जाएगा पाकिस्तान। तो मिला लीजिएगा किस ऑप्शन में है। आगे देखिए, निम्न में से किस उपकरण द्वारा विद्युत ऊर्जा का ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरण किया जाता है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, विद्युत ऊर्जा का ध्वनि ऊर्जा में रूपांतरण कौन करता है? तो ये लाउड स्पीकर करता है। अब यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति का नाम क्या है? तो याद रखिएगा मोटर। और यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कौन बदलता है? डायनेमो यानी कि जनरेटर। अगला क्वेश्चन देखिए, कर्क रेखा भारत के खाली स्थान राज्य से होकर गुजरती है। तो साथियों कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसमें से आपका छत्तीसगढ़ आता है, बाकी पंजाब, महाराष्ट्र, केरल ये सभी नहीं आता है। आगे देखिए, यदि किसी वस्तु यानी बिंब को अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र सी तथा फोकस एफ के बीच रखा जाता हो तो इसका प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका प्रतिबिंब बनेगा वक्रता केंद्र से परे, जो कि डी ऑप्शन में दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन राजनीतिक कार्यपालिका का हिस्सा होता है? तो पंद्रह के लिए आंसर क्या हो जाएगा, कौन होता है? तो गृह मंत्री। याद रखिएगा, राजनीतिक कार्यपालिका का हिस्सा कौन होता है? तो गृह मंत्री होता है। आगे देखिए, अनजान साक्षी इनमें से किसकी आत्मकथा है? और साथियों आपको डेली क्लास अटेंड करना है, ये क्लास आपको डेली रात साढ़े आठ बजे लाइव चैट के साथ दिया जाएगा। और इसके साथ आपको डेली शाम साढ़े सात बजे की क्लास को ज़रूर देखना है, जो कि मेरे दूसरे चैनल पर चलता है। उस चैनल का नाम है दिवाकर स्टडी आईक्यू। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो अनजान साक्षी इनमें से किसकी आत्मकथा है? तो याद रखिएगा इसका सही जवाब है के के अब्दुल गफ्फार का। आगे देखिए, दबाव का संबंध पास्कल से है और विद्युत का संबंध वाट से है, तो वैसे ही ऊष्मा का संबंध किससे होगा? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, जूल से होगा। नगुल ट्रम किसकी मुद्रा है? ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। आपने देखा होगा सत्रह दिसंबर को बिहार दरोगा के एग्जाम में देश राजधानी मुद्रा से संबंधित भी क्वेश्चन पूछा गया था, तो आपके एग्जाम में भी यहाँ से एक क्वेश्चन आएगा, इसलिए आप लोग इस टॉपिक को अच्छे से तैयार कर लीजिए। तो नगुल ट्रम ये भूटान देश की क्या है, मुद्रा है। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। भूटान की राजधानी कहाँ पर है? थिम्पू। आगे देखिए, लार निम्न में से किसके पाचन में सहयोग करती है?
तो साथियों लार जो है स्टार्च के पाचन में सहयोग करती है। आगे देखिए, दादा साहेब फाल्के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह 2023 में किस फिल्म को फिल्म ऑफ द ईयर चुना गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लीजिए इस पर। तो उस फिल्म का नाम क्या है? तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा 23 के लिए B, R R R, triple R, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किसका संबंध चिकित्सा के क्षेत्र से है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा किसका संबंध, तो रेड बायोटेक्नोलॉजी, इसका संबंध चिकित्सा के क्षेत्र से है। आगे देखिए, भारत तथा चाइना के बीच सीमा बनाने वाली रेखा कौन सी है? तो साथियों भारत और चाइना के बीच कौन सी सीमा रेखा है? तो मैकमोहन रेखा है। रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच में है। डूरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में है। निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक अधिकारों का सबसे सटीक वर्णन है? तो देखिए मौलिक अधिकार वर्तमान में छः है, पहले सात मौलिक अधिकार थे, सात से जो छः किया गया, कौन सा मौलिक अधिकार हटा है? तो संपत्ति का जो मौलिक अधिकार था अब उसे लीगल राइट यानी कानूनी अधिकार बना दिया गया है और उसे अब आर्टिकल 300 ए में रखा गया है। तो यहाँ पर देखिए किसी व्यक्ति को प्राप्त समस्त अधिकार यहाँ पे पूछा गया है, मौलिक अधिकारों का सबसे सटीक वर्णन। तो इसका जो आंसर होगा सी होगा, संविधान द्वारा प्रदत्त और सुरक्षित समस्त अधिकार। ये क्या है? मौलिक अधिकारों का सबसे सटीक वर्णन है। विश्व शतरंज चैंपियनशिप 2023 का मेजबान देश कौन सा है? तो इसका सही जवाब है कजाकिस्तान। कागजी मुद्रा जारी करने वाला पहला देश कौन सा है? तो साथियों कागजी मुद्रा को जारी करने वाला पहला देश चाइना है। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन मैथ्स का है, एक से बीस के बीच की भाज्य संख्याओं का औसत ज्ञात करना है। अब ये भाज्य संख्या क्या है और अभाज्य संख्या क्या है, अगर आपको नहीं पता है तो थोड़ा सा डीप में आपको बता देते हैं। तो देखिए जि, जिस संख्या का गुणनखंड अगर दो से अधिक हो उसे भाज्य संख्या कहते हैं। गुणनखंड का मतलब क्या होता है, जैसे कि हम यहाँ पर लिखते हैं चार। अब बताइए चार में किस किस संख्या से भाग लगता है? तो एक से लगता है, दो से लगता है और चार से लगता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं चार में तीन संख्या से भाग लगता है, यानी कि ये क्या है, भाज्य है। अब यहाँ पे हम लिखते हैं तीन। अब बताइए तीन में किससे भाग लगता है? तो एक से लगेगा और स्वयं तीन से ही लगेगा, बाकी अन्य किसी भी संख्या से नहीं लगेगा। तो देख सकते हैं इसका केवल दो गुणनखंड है। तो याद रखना है जिस संख्या का केवल दो गुणनखंड हो वह है अभाज्य।
और जिसका दो से अधिक हो वो भाज्य। अब आठ बताइए क्या है, तो आठ में देखिए एक से लगता है, दो से लगता है, चार से लगता है, आठ से लगता है, भाज क्या है, भाज्य है। अब हमने यहाँ पे लिखा है ग्यारह, तो ये क्या है, ये भाज्य है, क्योंकि ग्यारह में एक और ग्यारह से ही भाग लगता है। तो यहाँ पर क्या करना है, आपको औसत निकालना है, एक से लेकर बीस के बीच भाज्य संख्या। तो क्या क्या हो जाएगा, यहाँ पे चार हो जाएगा, छः हो जाएगा, उसके बाद आठ होगा, फिर नौ होगा, दस होगा, बारह होगा, चौदह होगा, सोलह होगा और अठारह। बीच में बोला गया है, अब बटे कर देना है, काउंट कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, सॉल्व इसको जोड़ के भाग कर देना नौ से, आपका आंसर आ जाएगा। निम्नलिखित में से किस वर्ष महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया था? सिंपल सा क्वेश्चन है, 1930 में शुरू किया गया था। 1928 में बारदोली सत्याग्रह हुआ था, याद रखिएगा। 1931 में क्या हुआ था, तो दूसरा गोलमेज सम्मेलन, और 1930 में पहला गोलमेज सम्मेलन। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें से पहला ऑप्शन यही असत्य है, संसद का पहला घंटा शून्यकाल के लिए होता है, बिल्कुल गलत है। शून्यकाल प्रश्नकाल के तुरंत बाद शुरू होता है। 10 केजी द्रव्यमान की एक वस्तु को ऊर्ध्वाधर पृथ्वी से 2.4 मीटर की ऊंचाई तक उठाने में कितना कार्य करना पड़ेगा? यहाँ पे देखिए जी का मान भी दिया हुआ है 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो यहाँ पर इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन बी 240 जूल। राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन देखिए बिहार दरोगा के सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था। राष्ट्रीय खेल दिवस जो कि 29 अगस्त को मनाया जाता है। 12 अगस्त को विश्व युवा दिवस मनाया जाता है। ध्यान दीजिए, राष्ट्रीय युवा दिवस नहीं, विश्व युवा दिवस। सारथी पोर्टल और मोबाइल ऐप किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये जो है कृषि मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा बाजार पर उप बाजार नहीं है? तो यहाँ पर 46 के लिए आंसर हो जाएगा कॉल मुद्रा यानी मांग मुद्रा बाजार। मेरु रज्जु को सुरक्षा प्रदान की जाती है। तो साथियों मेरु रज्जु को सुरक्षा प्रदान किया जाता है किसके द्वारा? तो कशेरुक दंड द्वारा। विश्व बैंक के लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत का नया स्थान क्या है? तो विश्व बैंक के लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान अड़तीसवां है, याद कर लीजिए। खाली स्थान आधुनिक आवर्त सारणी के समूह एक में मौजूद एकमात्र अधातु कौन सा है? आवर्त सारणी समूह एक में बताना है, तो इसमें से एकमात्र अधातु हाइड्रोजन है। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक है। हाइड्रोजन को भविष्य का ईंधन भी माना गया है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के आर्थिक नियोजन का उद्देश्य नहीं है? तो जनसंख्या वृद्धि ये उद्देश्य नहीं है, बाकी रोजगार उत्पन्न करना, औद्योगिक वृद्धि, आत्मनिर्भरता ये सभी है। चलिए क्वेश्चन नंबर छप्पन में आपको मिलान करना है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, स्वराज पार्टी हो जाएगा आपका 1923, फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी, पार्टी 1913 और नौजवान सभा आपका हो जाएगा 1926, याद रखिएगा। हरित गृह प्रभाव के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो सही से पढ़ लीजिएगा। देखिए सी ऑप्शन में दिया हुआ है, हरित गृह गैसों का ज़्यादा उत्सर्जन एक प्राकृतिक प्रक्रम है, जो कि यहाँ पे सही नहीं दिया हुआ है। कौन सी सॉरी वह कौन सी संख्या है जिसका 12% 9 है? तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? मान लेते हैं वह संख्या x है। अब m क्या पूछा गया है, कौन सी संख्या है जिसका 12%, तो मान लेते हैं संख्या x है, तो x का 12% कितना है, बराबर 9 है। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा x गुना बारह बटे एक सौ बराबर नौ, तीन चौकी बारह, तीन तिया नौ और चार से एक सौ पच्चीस, पच्चीस गुना तीन पचहत्तर, सी ऑप्शन में दिया है। व्यास सम्मान पुरस्कार वर्ष 2022 के लिए किसे दिया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को दिया गया। गौतम बुद्ध द्वारा अपना पहला उपदेश किस स्थान पर दिया गया था? तो पहला उपदेश पूछा गया है, सिंपल सा क्वेश्चन है, कहाँ पर दिया गया था? तो सारनाथ में दिया गया था। और सबसे अधिक उपदेश पूछे कहाँ पर? तो श्रावस्ती में दिया था इन्होंने। जन्म हुआ था लुम्बिनी में और मृत्यु कुशीनारा में। छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा किस वर्ष ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया? तो देखिए साथियों, प्रैक्टिस सेट में हमने आपको बहुत बार बताया है, जो छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था कब? तो 2002 में। इसी के तहत ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया। पहले देखिए 10 मौलिक कर्तव्य को ही जोड़ा गया था 1976 में, जो बयालीसवां संशोधन हुआ था। और किस समिति के सिफारिश पर जोड़ा गया? तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर। अगला क्वेश्चन है, वित्तीय समावेशन के लिए हाल ही में निम्न में से कौन सी पहल की गई है? तो साथियों इसके लिए याद रखिएगा कौन सी पहल की गई है, ऋण परामर्श सेवा केंद्रों का विस्तार, किसान क्रेडिट कार्ड, प्रधानमंत्री जनधन योजना, ये सभी है। प्रत्येक वर्ष विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? तो याद कर लीजिए साथियों, प्रत्येक वर्ष 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है। निम्न में से कौन धमनी से संबंधित नहीं है?
तो ये रुधिर को हृदय से अंगों की ओर ले जाती है, सही है। इसमें कपाट नहीं पाए जाते, ये भी सही है। यह शरीर की ऊपरी सतह में स्थित होता है, जो कि बिल्कुल गलत है। पूर्वी नेवल कमांड कहाँ पर स्थित है? बिल्कुल आपके एग्जाम में छपने वाले क्वेश्चन है, आंसर कीजिए। तो पूर्वी नेवल कमांड ये हो जाएगा आपका कहाँ पर? तो हो जाएगा विशाखापत्तनम में। और विशाखापत्तनम ये आंध्र प्रदेश की नई राजधानी है। उस शब्द का चयन करें जो भिन्न है। ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, आप लोग देख लीजिए इसको। आगे देखिए 75 नंबर, राज्यपाल के अध्यादेश जारी करने की शक्ति का उपबंध किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो देखिए हमने एक बताया था राज्यपाल और एक राष्ट्रपति के लिए। राष्ट्रपति जब भी अध्यादेश जारी करता है आर्टिकल 123 के अंतर्गत, और राज्यपाल जो अध्यादेश जारी करता है 213 के अंतर्गत। तो आंसर होगा यहाँ पर बी। भजन वैष्णव जन तो तेने कहिए पीर पराई जाने रे की रचना कौन किया था? तो इसकी रचना नरसिंह मेहता ने किया था और ये महात्मा गांधी का बहुत ही प्रिय भजन था। डोकलाम विवाद किन दो देशों के मध्य है? तो साथियों डोकलाम विवाद जो है याद रखिएगा भारत और किसके बीच? चाइना के बीच में है। जब तनु HCl को लौह चूर्ण पर डाला जाता है तो गैस निकलती है। तो हमने बताया था जब भी धातु अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है तो उसमें हाइड्रोजन गैस निकलता है। तो HCl एक प्रकार का अम्ल है, लौह चूर्ण धातु है, जब ये रिएक्शन करेगा तो हाइड्रोजन गैस निकलेगा। निम्नलिखित में से किस राज्य में 2021 के स्थिति के अनुसार भारत में सोने के अयस्क का सबसे बड़ा भंडार है? सही जवाब है बिहार। किस राज्य की सरकार ने पहली एयर एम्बुलेंस सेवा शुरू की है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क कर लीजिए। तो ये किया है झारखंड सरकार ने। भारतीय राजनीति सॉरी भारतीय राजनीति में कार्यपालिका किसके अधीनस्थ है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, आंसर क्या होगा? विधायिका। प्रयोगशाला में संश्लेषित पहला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? तो आप सभी जानते हैं यूरिया था, और जिसका फॉर्मूला होता है N H two C O N H two. ये मीथेन का फॉर्मूला है सी एच फोर, जिसे मार्श गैस कहा जाता है। निम्न में से कौन भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है?
तो भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता प्रदान करता है कौन? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका बी, भारत का निर्वाचन आयोग। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में किसने शपथ ली है? तो याद करिए प्रवीण कुमार श्रीवास्तव ने लिया है, हमने आपको पहले भी बताया था। हृदयघात के लक्षण क्या है, यानी हार्ट अटैक के लक्षण क्या है? तो आजकल हार्ट अटैक की समस्या ज़्यादा है, इसलिए क्वेश्चन छप सकता है आपके एग्जाम में। हृदयघात के जो लक्षण है, सीने में तेज दर्द, तेज पसीना आना, बाह में दर्द के साथ झंझनाहट, ये सभी लक्षण हार्ट अटैक के हैं। इसको याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला विजन जीरो शिखर सम्मेलन किस स्थान पर आयोजित किया गया? तो मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में आयोजित किया गया था। ऐसे पलाया मैदान जो लवणों से भरे हो क्या कहलाते हैं? तो ऐसे मैदान को कहा जाता है कल्लर भूमि। पूर्व योजना आयोग अब कहलाता है। तो जैसे कि योजना आयोग के स्थान पर अभी नीति आयोग आ चुका है। इसकी स्थापना 1 जनवरी 2015 को किया गया था। इसके अध्यक्ष खुद प्रधानमंत्री होते हैं, उपाध्यक्ष सुमन बेरी है और इसके नए सीईओ कौन बने हैं? तो बी वी आर सुब्रमण्यम। आप लोग कमेंट करके बता दीजिए योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी। मधुबनी लोक चित्र शैली किस राज्य में लोकप्रिय है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, बिहार में। ओ आर एस की खोज किसने किया था? तो साथियों ओ आर एस की खोज डॉक्टर दिलीप महालनोबिस ने किया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी संस्था और संविधान के अनुच्छेद सुमेलित है? तो सुमेलित पूछा गया है, ये अनुच्छेद 315 जो कि संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग है, ये सुमेलित है। बाकी सब ये गलत है। देख सकते हैं भारत का निर्वाचन आयोग 330 नहीं होगा, ये 324 है। तो सही कर लेंगे सबको। यहाँ पर आंसर जो होगा आपका ए होगा। द्वितीय विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण निम्नलिखित में से कौन सा था? तो दूसरा विश्व युद्ध जो हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस में शुरू हुआ था और 1945 में समाप्त हुआ था और शुरू होने का कारण था जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण। प्रथम विश्व युद्ध 1914 में स्टार्ट हुआ था और 1918 में समाप्त हुआ था। चलिए आगे बढ़ते हैं। वायु के क्षैतिज संचलन से होने वाला ताप का स्थानांतरण कहलाता है।
तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 110 के लिए आंसर हो जाएगा अभिवहन कहलाता है। तो चलिए साथियों आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये प्रैक्टिस सेट अच्छा लगा तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। कल से हम लोग प्रैक्टिस सेट नंबर दो को कवर करेंगे और जितने भी जीके जीएस के क्वेश्चन हैं पूरा हम लोग कवर करेंगे। इसमें लगभग 10 से 15 क्वेश्चन और है, तो उसको अभी हम लोग स्किप कर रहे हैं। तो साथियों सेशन पसंद आया हो तो जाने से पहले सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिए।